आईए हम देखते हैं United Nations की एक रिपोर्ट United Nations का Economic Survey Department है उसका एक Institute चलता है जिसका नाम है WIDER WIDER शॉर्ट फॉर्म है जिसका फुल फॉर्म है World Institute for Development Economics Research ये United Nations University में ये एक Department है और ये Department Economics के मुतालिक सर्वे और उसकी Statistical Data जमा करता है उसकी रिपोर्ट इंटरनेट वगेरा पर पब्लिश करता है हमें उसकी रिपोर्ट के ज़र ये पता चलता है कि World में जो Wealth का Distribution है जो Wealth Distribution है वो किस तरह से है तो इसमें हम अभी जो पहली बात करने वाले हैं Assets की बात करने वाले है जो दुनिया भर में जो भी Assets है वो किन के हाथ में है तो हमें पता चलता है कि दुनिया की जितनी भी प्रापटी है जितनी भी Assets है वो सारे के सारे Assets को अगर लिया जाए तो देखायाता है कि दुनिया का जो 1% of the richest population of the world दुनिया का सबसे अमीर तरीन एक टका जो 100 टका दुनिया है उसमें से 1% सबसे अमीर दुनिया उनके पास कितनी प्रापटी है वो एक टका के पास क्या 2 टका प्रापटी है property का कितना percent उनके पास है 1% लोगों के पास क्या 2% है, 3 है, 4 है, 10 है 15 है, 20 है, 25 क्या है, पता चलता है कि वो 1% दुनिया के लोगों के पास, दुनिया की 40% property है दुनिया की 40% assets, global assets वो एक टका लोगों के पास 1% के पास 2% नहीं, 3% नहीं 40% दुनिया के assets एक टका के पास है और जब हम आगे बढ़ते हैं दो नहीं तीन चलो 10 टका दुनिया की जो richest 10% को देखेंगे इसमें वो 1% भी included है 1% के पास 40% है चलो richest 10% को देखते हैं 90% दुनिया छोड़कर 10 टका दुनिया की बात कर रहे तो हम देखते हैं कि इस report के मताबिक 10% जो 10% of the richest population of the world है उनके पास दुनिया के 85% assets है दुनिया के अंदर 100% जो assets है उसमें से 85% assets 10 टका के पास है अब बचे कौन 90% लोग बच गए दुनिया के 90% में हम देखते हैं कि गरीब तरीन 50% की हाल देखेंगे हम दर्मियान के 40% जिन्हें middle class कहते हैं इनको छोड़ कर गरीब तरीन 50% यानि आधी दुनिया जो गरीब आधी दुनिया है आधी दुनिया जो गरीब हम उनकी बात देखते है जो 50% जो गरीब हैं उनके पास कितनी property है जब 85% property 10 टका के पास है तो बचा कितना 15% बचा 15 टका 15 टका जो property बची और 90% लोग बचे है तो 90% में से हम 50% लोगों के पास कितना है देख रहे हैं 50% के पास कितना है आपको बता है 1% भी नहीं है round figure के लिए 1% आ रहा है round figure के लिए 1% आया है उनके पास 1% of the दुनिया की property भी नहीं है आदी दुनिया के पास और 10% के पास 85% property है आदी गरीब दुनिया के अंदर जो लोग है उनके पास 1% property भी नहीं है Can you imagine? कितना बड़ा difference है और बचे दर्मियां की जो middle class जो दुनिया की 40% है दर्मियां की middle class ये 40% के पास 14% property है इसके अंदर भी upper middle, lower middle ये सब होंगे लेकिन total मिलाकर इनके पास 14 तका property है